दोस्तों, Tamilnadu premier league का आगाज बेहद शानदार रहा है और पहले ही मुकाबले में सुपर ओवर देखने को मिला, जहां नेल्लाई रॉयल किंग्स ने सुपर ओवर में chepauk super gillies को हरा दिया। मुकाबले का तीसरा मैच 25 जून को खेला जाएगा, जहां madurai panthers का मुकाबला chepauk super gillies के बीच खेला जाना है। और चेपॉक सुपर के लिए मुकाबला काफी अहम रहने वाला है, क्योंकि पहले मैच में उसे हार का सामना करना पड़ा है। दोनों ही टीमें जब पिछली बार मुकाबले में आमने सामने आई थी तो चेपॉक सुपर ने 5 विकेट से मुकाबला जीता था, जबकि पिछले कुछ मैचों की बात करें तो madurai panthers पिछले 5 मुकाबलों में सिर्फ 3 मुकाबले हार चुकी है, जबकि एक में जीत दर्ज की है। इसके अलावा एक मैच का रिजल्ट नहीं निकला। वहीं chepauk super gillies टीम की बात करें तो पिछले 5 मैचों में 3 में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि 2 मैच जीते हैं। इस मैच का हम यहां आपको पूरा प्रेडिक्शन बताने वाले हैं, इसके लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारा Channel Cash Karle सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कीजिए, ताकि आपको हर मैच का प्रेडिक्शन और सारे अपडेट्स का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। हमारे व्यूअर्स को हम बताना चाहते हैं कि मुकाबले का तीसरा मैच भी इंडियन सीमेंट कंपनी तिरुनेलवेली मैदान पर खेला जाना है। शुरुआती कुछ ओवर्स में मैदान पर हल्की स्विंग नजर आती है, लेकिन इसके बाद विकेट धीमा पड़ने लगता है और स्पिनर को मदद मिलना शुरू हो जाती है। हालांकि बल्लेबाजी के लिए ये पिच काफी अच्छा है और पिछले कुछ मैचों में यहां बड़े स्कोर बने हैं। ऐसे में टॉस जीतकर आमतौर पर टीम पहले गेंदबाजी चुनती है। दोस्तों, madurai panthers टीम की बात करें तो कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं जो भारतीय टीम का हिस्सा रह चुके हैं, जबकि कुछ खिलाड़ी आईपीएल से अनुभव ले चुके हैं, जिसमें वरुण चक्रवर्ती और अरुण कार्तिक शामिल हैं। इसके अलावा हम आपको बताना चाहते हैं कि इस बार tamilnadu premier league में युवा खिलाड़ियों को अधिक मौका दिया गया है। टीम की कप्तानी एन एस चतुर्वेद को सौंपी गई है, जिन्हें tamilnadu premier league का अच्छा खासा अनुभव है। इसके अलावा बल्लेबाजी क्रम की बात करें तो बालचंद्र अनिरुद्ध, जगदीशन कौशिक काफी अनुभव खिलाड़ी हैं, जबकि मिडिल ऑर्डर में थलाइवन और अरुण कार्तिक जैसे अनुभवी बल्लेबाज हैं। इसके अलावा भारतीय टीम का हिस्सा रह चुके वरुण चक्रवर्ती, औशिक श्रीनिवास, किरण आकाश जैसे गेंदबाज शामिल हैं। दोस्तों, इसके अलावा chepauk super gillies टीम की बात करें तो पिछला मुकाबला काफी रोमांचक रहा था और सुपर प्रमुख ओवर में टीम ने मैच गंवा दिया था। टीम की ओर से गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाजी की, जिसमें संदीप वॉरियर, मणिमरन सिद्धार्थ और हरीश कुमार ने काफी अच्छी गेंदबाजी मैच में दिखाई थी। इसके अलावा बल्लेबाजी में भी टीम के सभी खिलाड़ियों ने अच्छा योगदान दिया था, खासकर सलामी बल्लेबाज कौशिक गांधी, एन जगदीशन के अलावा सोनू यादव और हरीश कुमार ने अच्छी बल्लेबाजी की। तो ऐसे में माना जा रहा है कि madurai panthers के खिलाफ होने वाले मैच में कोई खास बदलाव टीम में नजर नहीं आने वाला।
नीचे डिस्क्रिप्शन में कुछ इंपॉर्टेंट लिंक दिए हुए हैं, यहाँ क्लिक करके आप हमारे एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं और अपने डाउट्स भी क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ और इन्फॉर्मेशन भी अगर आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, जिससे हम आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में उसके बारे में सब कुछ बता सकें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही कमेंट भी करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कितनी पसंद आई है। इसके अलावा बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए, जिससे हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच पाए।